मैं डाक्टर आर्पी सिंग, होमियो पाचिची के सक्थ, आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं, ठंड़क जोर से होने वाले कस्टों के बारे में बताने जा रहा हूं ठंड़क जोर, वैक्टरिया, वायरास, कट और अन्य परकार के रोगानों जैसे कई सुक्षम जीव मान और सरीर में परवेश करते हैं, आम तोर पर पर प्रतिरक्षा प्राणली इन सुक्षम जीवों से लड़ती है, जो सरीर के भीदर किसी बिमारी का कार्ण बनती है, लेकि प्रतिरक्षा प्राणली इन हानिकारक वायरस को रोकने में विफल हो जाता है, तो वे आम तोर पर सरीर में संक्रमण का कार्ण बनती है, यह बाद में सरीर में बुखार के रूप में आता है, ठंड़क जोर, बात पीत कफ ये तीनों दोसों के दूसित होने से होता है, लेक मुख्य रूप से पीत और कफ के कारण या प्रतिरक्षा प्राणली कमजोर पढ़ जाती है, और यह सरीर के भीतर के वायरस से लड़ने में विफल हो जाता है, जो बुखार के रूप में बाहर आता है, बुखार वास्तों में कोई बिमारी नहीं है, बल्कि एक लक्षण है जिससे यहाँ पता चलता है कि हमारे सरीर में किसी तरह का संक्रमण हो गया है, इसका होम्योपाइथी कुप्चार में निम्न लक्षण को आधारिन दबा दी जाने की सला दी जाती है, इर्गी के आकमण के बाद ठंड़क जवर होता है, तब होम्योपाइथी की दर में ठांगों में दर्द और ठंड़क जवर हो तो होम्योपाइथी की दवा मनियांत तीस चार-चार भूंदिन में तिन बार, बाहों में दर्द ठंड़क जवर हो तो होम्योपाइथी की दवा रेफेलियम दोसा चार-चार भूंदिन में तिन बार, पीठ में कंदे के नी equip की थन्ड़क ज़र हो सीरो और चेहरा गर्म हो तो हो मिपथिकिया अर्ष War्रॉ हो सबत गर्म हो। होम्योपेटिक की दवा कैमों मिला 244 बुन दिन में तिन बार है हड्यों में अंगों में टिब्र पीवला के साथ ठंड़क जोर हो तो होम्योपेटिक की दवा पायरोजन 30-44 बुन दिन में तिन बार है सीने में खुली हवा में टहलने पर ठंड़क जोर रहे तो होम्योपेटिक की दवा रेने बल 30-44 बुन दिन में तिन बार अगली बाहों में दड़ ठंड़क जोर में होम्योपेटिक रवा कार्वोवेट 200-44 बुन दिन में तिन बार हातों में दध, ठंधकrade district, हातों में दध, ठंधखजवर में, wehr vicira 30 छचरभून कहीद, दिन में दध, दिन में 3 बार, हातों में भी ध pad, ठंधकजवर में हो, तो हम्यो पैथिक दवा इसे kaktos 200 छचरभून, दिन में 3 बार, हातों में पीठ, पर्ट, घुटनों में दध भूद ठंडग जवर में हो तो हूमेयोपाइटिक दवा बंजोई के सीद तीस चारचर भून दिन में तीन बार। गुट्णों में दर्द ठंडग यार रहे, रह मयो जोंड हो मयो पैतिक की दवाध कार्व्तेच दोसा चारचर भून दिन्में तिन भार निचले यंगों में दर्द ठंडग यार रहे तो मयो मैबने दवाध कोकुलास थर्ट चार्चर tucked दिन्में थिन tat场 Kap Columb Chi P convin me किसी एक भाग में दर्थ ठंड़क ज़र हो तो अगेरिकस दोसा चारचारबून दिन में दिन बार। लहर के साथ रीडम में दर्थ ठंड़क ज़र हो तो हो अगेरिकस दवा एविश कनाइवस दोसा चारचारबून दिन में दिन बार। साथ में कंदय ज़रो और पिठास में दर्थ ठंड़क ज़र जम्हाई लेना अंगलाई लेना होम्योपाथिक दवा पोलेटस दोसा चारचारबून दिन में दिन बार। साथ में शक्रिय अधिक जुखाम दर्थ ठंड़क ज़र हो तो हम्योपाथिक की दवा मार्क शल्प दोसा चारचारबून दिन में दिन बार। जीवन ताप की कमी दर्ड ठंड़क जवर में होम्योपाथिक की दवा बरेटाकार्व दोसो चारचारबून दिन में देना चाहिए। साथ में खासी सूखी ठकावट वाली ठंड़क जवर में होम्योपैजिक दवा रस्टक्स दो सो चारचार मून दिन में तिन बार लेना चाहिए। ठंड़क जोर में पेट पर से कपड़ा हटाना चाहे तो होमियोपाइचिक की दवा टेवेकम तीस चार-चार मून दो बार ठंड़क जोर में साम के समय किसी तरह का दर्ध हो गर्म कमरे में रहने पर सिकाइध हो तो होम्योपाइथिक दवा पलसेटला दो सो चारचार मून दिन में तिन बार ठंड़क जवर में चेहरा सीर हाथेली गरम हो तो होम्योपाइथिक की दवा फेरम मेट दो सो चारचार मून दिन में तिन बार देना चाहिए थंड़क जवर में चेहरा गर्म हो तो होम्योपैतिकी दवा इगनी सिया चार-चार भून दिन में दो बार थंड़क जवर बादी चूल मिचली चक्कर चम्रा गर्म पसीना सिर में गर्मी हो तो हुम्यापैदी की दवा कोकुलस 200-o-चार-चारभून दिन में 3 बार देनाँ चाहिए ठन्डक जवर में सिर्ष़ दर्ध हो तो हम्यापैदी की दवा किनेथे दो चार-चारभून दिन में 3 बार देना चाहिए ठंड़क जोर में शिर दर्ध हो जो बीच वाले भाग तक बढ़े आँख लाल हो तो होमियोपाइटिक की दवा सिंड्रोन दो सब चार चार बुन दिन में तिन बार देना चाहिए ठंड़क जोर में साथ में गर्मी और अंग्राई लेने की चाहो तो होमियोपाइटिक की दवा रश्टक्स दो सब चार चार बुन दिन में दो बार देना चाहिए jak टंड़क जोगर और गर्मी बारी बारी से हो तो हम्योपिति की दभा एविस्क निग्रा!!! 30 ‫ 44 behavior 1 दिन मैं तिन बढ़ना चाहिए थंड़क ज़गर साथ में बदमियाजी हो तो हम्योपिति की स्ञाप्आन 24 चार चर भूं दिन मैं तिन बढ़ने ठंड़क-जवर सद में बगबादी पन हो तो होम्यआपैथी की बॉटो-फाइलं थर्टी चार-चार बुंदीन में तिन बार देना छी ही ठंड़क-जवर सद में मिचली हो, तो होम्यृपैती की दवा ईपिकाख में थर्णध ही थन्डक जो़ जब कोई आराम नłemिलिएd, थन्डक जो़ साथ में धर्ध हो, तो हुम्योपेधी की दवा डलका महरा , दोसाओ चार-चार बुंども में तीन बादे ना चीह ठंड़क ज़ुर, शाथ में दर्द , अंगों में अकड़न, लॉकलता होतो arsaks heiniq , दोसाओ चार-चार बुंढिन में तीन बादे ना चीह थन्डग्जवर फीके चहरे के साथ हो, तो हुमियोपैती की कोकेन दो सुँचार-चार बून शुबह साम दे ना ठी है थन्डग्जवर साथ में अतिख खाज हो, तो हुमियोपैती की मेजेरियाम two छार-चार मून दिन में दो बार देना ठी है ठंडग जवर साथ में बाथ-दर्द चोठिलापन हो तो हम्योपाइथी की baptेसिया दो सब चार-चारबून दिन में तिन पार ज़ नहीं है ठंडग जवर साथ में विशैले लक्षन हो तो हम्योपाइथी की पाहरोजन इस दो-दो मून दिनमें तिन बार थंड़क जवर सातमें दम भूटने की समवेदन हो, 條 हुष्पाथी की अर्जैन थो 2,204 मूं दिननर में थिन बार स्वूर कें। थंड़क जवर में प्यास हो, हुष्पाथी की एकोनाइट थो 3,204 मूं दिनर में थिन बार स्वूर, ठंड़क जवर बिना प्यास के हो तो ड्रेसरा दोसो चरचर भून दिन में तिन बर देना ची है। ठंड़क जवर क्रोध के बाद अधिक हो तो होमियोपाइटी का आरम दोसो चरचर भून सुबह साम देना ची है। ठंड़क जवर दिन के भोजन के बाद अधिक हो तो मैगनेशियम फास सिक्स एक्स चरचर भून दिन में तिन बर देना ची है। ठंड़क जवर कोई भी पेपjor के पीने के बाद अधिक हो तो कैपसिकम दोसो चरचर भून दिन में तिन बर देना ची है। ठंड़क जवर दोपहर के पहले खाने के बाद अधिक हो तो होमियोपैशी की दवा पल्सिट्ला दोसो सुबह साम देना ची है। ठंड़क जवर तरी पानी बर्षन से अधिक हो, निम्न ताप से कम न हो, तो एराणियां दो सुबसाम देना ची. ठंड़क जवर जरास्ती बाहरी हवा से अधिक हो, हवा शरीर के भीतर गुसे, तो एको नाइट दो सारचार मुंदिन में तिन बार देना ची. ठंड़क जवर जरासी हरकत से अधिक हो, तो होम्योपाइटी की दवा आर्सेनिक एल्बम दो सारचार मुंदिन में तिन बार देना ची है। ठंड़क असपर्स से अधिक हो, तो एको नाइट दो सारचार मुंदिन में तिन बार देना ची है। ठंड़क जवर निम्दताप से कपड़ा ओढ़ने से अधिखो तो कैंप फोरा दो सव चार-चार मून दिन में दो बार ठंड़क जवर सुबह को अधिखो तो होम्योपाइथी की कलकेडिया कार्म दो सव दिन में तीन बार देना चीए ठंड़क जवर साम और रात के लगबग अधिखो तो होम्योपाइथी की एकको नाई रेपलेश दो सव चार-चार मून दिन में तीन बार लें धन्य बार